नमस्कार, NewsClick में आपका स्वागत है। आज पड़ताल दुनिया भर की में हम चर्चा करेंगे उन मुल्कों के बारे में, उन देशों के बारे में जहां की खबरों का सीधा ताल्लुक भारत से है। इस पर चर्चा करने के लिए हमारे पास इस समय मौजूद हैं NewsClick के संपादक प्रबीर पुरकायस्थ। प्रबीर, पड़ताल दुनिया भर की में सबसे पहले मैं चाहती हूं कि आप बताएं कि ब्राज़ील में जो खबरें आ रही हैं, जिस तरह से खबरें चल रही हैं, जिनका सीधा ताल्लुक भारत से है, वैक्सीन से है, ये सब जो चल रहा है ये क्या हो रहा है? कोवैक्सीन का जाना आना, सारा जो रिश्ता गड़बड़ घोटाला जो हुआ है, इसे हम कैसे देखें?
देखिए, पहली बात तो कि ब्राज़ील इस वक्त एक बहुत ही दिलचस्प कह सकते हैं या एक क्रिटिकल स्टेज कह सकते हैं कि राजनीतिक तौर पे है, क्योंकि वहाँ पर लूला इस वक्त जेल से बाहर हैं। उनके ऊपर केसेस जो है काफ़ी हद तक वो बताया गया है कि गलत था और उनको मुक्ति पाने के साथ साथ वो प्रेसिडेंट की चुनाव में जो होने वाला है, कुछ ही एक साल के अंदर होने वाला है, तो वो एक बहुत कठिन दावेदार बनेंगे बोलसोनारो के लिए। बोलसोनारो का इस वक्त सितारे जो है कुछ हद तक गर्दिश में है। तो एक तो ये पहलू हमको समझना पड़ेगा और इसीलिए कि जो जो चीज़ें इस वक्त आ रही है वो काफ़ी जोर पकड़ रहा है, क्योंकि ये सिर्फ एक घटना दो घटना नहीं है, इसके पीछे क्रम है। अगर बोलसोनारो का भूमिका देखें, वो तो ट्रंप के साथ मिलके उन्होंने कहा था कि ये तो कुछ वायरस है ही नहीं, बेकार है।
है ही नहीं,
तो एक तो पहला उसका ये था।
और दोनों ही लोग हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के बहुत करीबी दोस्त।
दोनों सिर्फ इतना ही नहीं, दोनों हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन के भी बड़े भक्त थे। दोनों ने हिंदुस्तान से हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन मोदी साहब से बात करके मंगवाए। हमारे प्रधानमंत्री दोनों को हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन भेजा। अच्छा हुआ बुरा हुआ अलग बात है। तो ये गहरा नाता तो है, इसमें कोई दो राय नहीं है। और राजनीतिक तौर पे एक हद तक एक राइट विंग एक्सिस जो बन रही है, जिसमें ट्रंप प्रधान थे, पर बाइडेन से कोई फर्क नहीं पड़ा उस चीज़ का। अमेरिका उसका नेतृत्व करता है, यूरोपियन यूनियन, जी सेवन, ये सब इनके साथ हैं। और इसके साथ साथ नरेंद्र मोदी, बोलसोनारो जैसे नेताएं भी दूसरे देशों की उसके साथ शामिल है। तो एक एक तरह से एक एक्सिस है जो अमेरिका तैयार करना चाहता है रूस, ईरान, चीन को अलग करने के लिए, और ख़ास तौर से दुनिया में उन जो दूसरे मुल्क हैं उनको इनके पास न जाने दिया जाए, इसके उसका कोशिश रहा है। तो इसीलिए बोलसोनारो की एक अहमियत है कि बोलसोनारो अगर प्रेसिडेंटशिप में हार जाते हैं तो ब्राज़ील जो लैटिन अमेरिका में उसका राजनीतिक भार सबसे ज़्यादा है, सबसे बड़ा मुल्क है वहाँ का, तो राज राजनीतिक रूप से लैटिन अमेरिका मानचित्र बदल जाएगा, ये खतरा है। इसीलिए विलियम बर्न्स जो सीआईए का प्रधान है, डायरेक्टर है, वो अभी दौरा कर चुके हैं ब्राज़ील की, ये कहने के लिए क्या क्या करना चाहिए। एक तरफ से उसी उन्हीं का षड्यंत्र था अमेरिका का और दूसरे राइट विंग फोर्सेस का, जिससे लूला के खिलाफ ये इस तरह से मामला बनाया गया, गलत मामला साबित हुआ, पर लूला को पिछले चुनाव में लड़ने नहीं दिया गया था।
लूला जेल, हाँ, पूरा मामला बनाया गया।
और यही चीज़ है कि सो, सोचिएगा इसकी डिल्मा रुसेफ की जिस तरह से उन्होंने प्रेसिडेंटशिप से उनको निकाला गया था, इसके पीछे भी इन्हीं लोगों का हाथ था। उन्होंने बनाया था जिसको स्पीयर पॉइंट कह सकते आक्रमण का, तो एक जज जज मोरो, उनकी चलते ये सब चीज़ें हुआ। और जज मोरो आखिर जाके बोलसोनारो के कैबिनेट में गए और इसके बाद वहाँ से भी उन्होंने पदत्याग किया, कहा कि हम इनसे काम नहीं, इनके साथ काम नहीं कर सकते। और उनके जो उन्होंने जो ये जो काम किए थे, जितने सारे पदक्षेप लिए थे, ख़ास तौर से लूला के केस में, वो भी पता चल गया कि वो कितना गलत था। तो ये इसका पृष्ठभूमि है।
ये पृष्ठभूमि है। जी।
अगर आप कोवैक्सीन की बात आप करें, जो अभी आपने बात किया, तो ये एक इसीलिए इस वक्त बहुत खबर में है कि बोलसोनारो को जितने सारे चीज़ें हुई है करप्शन की, बहुत सारे और भी चीज़ें आई है, तो इस पे बड़ा नेकेडली वो निकल गया चीज़ें।
जी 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 हाँ जी। मतलब बाकी आरोपों से वो बच गए।
बाकी आरोप में चल रहा है, पर इस आरोप में वो फंस गए, फंस के कोवैक्सीन वाले।
कोवैक्सीन वाला जो भारत से कोवैक्सीन ब्राज़ील गया।
हाँ, मैं उसका, हाँ, अभी गया नहीं है, अभी जाने वाला था, अब जाने वाला भी नहीं है कि उन्होंने इस वक्त सस्पेंड कर दिया ऑर्डर को।
जी हाँ, मतलब जो जाने वाला था, सस्पेंड कर दिया।
तो इसके वजह फंस गए क्योंकि उनके जो एलाइज है वो अब धीरे धीरे भाग रहे हैं उनसे। तो जो उनकी प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, उनको सेनेट कांग्रेस में उनकी आ, कुछ पावर्स तो है, तो उन पावर्स को रहते हुए उनको कंट्रोल वो कर रहे थे कि उनके लोग वहाँ पर उनके साथ अलायंस थे दूसरे पार्टियों की, छोटे छोटे पार्टियाँ हैं, मिडिल साइज पार्टियाँ हैं, ये सब अलायंस में थे बोलसोनारो को रखने के लिए, बचाने के लिए।
हम्म हम्म
वो अलायंसेस टूट रही है। और इस चीज़ में जो ख़ास चीज़ हुई है कि कोवैक्सीन इन्होंने 20 मिलियन डोजेस में 2 करोड़ डोज यहाँ से लेने की वादा किया, उनका कॉन्ट्रैक्ट साइन हो गया और उसके साथ साथ दाम जो था वो 15 डॉलर पर डोज था। ब्राज़ील के दूसरे वैक्सीन से काफ़ी ज़्यादा महंगा था, फाइज़र की वैक्सीन से भी ज़्यादा महंगा दाम ये इस इस कॉन्ट्रैक्ट में हुआ, कोवैक्सीन का रहा।
कोवैक्सीन का।
मैं इस बात पे नहीं जा रहा हूँ कि इतना होना चाहिए नहीं होना चाहिए। 15 डॉलर पर डोज करीब करीब हमारे यहाँ भी यही प्राइस चल रहा है, तो ये सही है गलत है इसको अलग करते हैं। पर जिस पे ये फंस गया इस चीज़ में कि जब कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था तो उनकी जो ब्राज़ीलियन कंपनी है उसकी नाम थी जो उनको प्रतिनिधित्व कर रहा था, इसको रिप्रेजेंट कर रहा था।
जी।
कोवैक्सीन के लिए जो आपका कृष्णा एल्ला की कंपनी है, Bharat Biotech का नाम था और किसी का नाम नहीं था, और ब्राज़ील की सरकार की उसमें से ये थी।
जी। Bharat Biotech. जी।
तो इसमें जब एग्रीमेंट के बाद इन्होंने कहा कि 45 मिलियन डॉलर एक सिंगापुर कंपनी को दें, जिसमें भी कृष्णा एल्ला की कुछ उसके कुछ रोल है, तो उसको दिया जाए एडवांस के तौर पे।
हम्म।
तो उसका कोई नाम नहीं था। तो जो उसके ऊपर प्रेशर आ रहा था, जो इस जिसको दस्तखत करना था इस पे, पे, पेमेंट के लिए, तो वो जाके बोलसोनारो के साथ मिले और कहा कि देखिए हमारे ऊपर ये प्रेशर है, ये सही नहीं है।
जी। कि हम इस दुबई की कंपनी को
दुबई नहीं, ये तो सिंगापुर, सिंगापुर का
सिंगापुर, सॉरी, सिंगापुर की कंपनी को हम इतना पैसा दें।
नहीं, सिर्फ इतनी बात नहीं है, कहे कि इसका नाम नहीं है कॉन्ट्रैक्ट में, सरकार, हम सरकारी हैं, हम कैसे तीसरा किसी कंपनी को पैसा दे एडवांस में, जबकि एग्रीमेंट Bharat Biotech के साथ है और ब्राज़ीलियन जो कंपनी उसको रिप्रेजेंट करता है उनकी दो नाम है। तो सिंगापुर कहाँ की कंपनी कहाँ से आ गई? तो सिंगापुर की कंपनियां इस तरह के आने का मतलब जो कहते हैं कि पैराडाइज पेपर्स में जो आते हैं, ये सिर्फ एक साइन पोस्ट वो होता है जिसमें कंपनियां करती है। तो ये फॉरेन एक्सचेंज पूरा भारतवर्ष पे ना आए, लगता है इसकी एक, इसके पीछे कुछ कुछ बना बना था।
एक ताना बना नेटवर्क बनाया गया था।
और ये Bharat Biotech की ही थी, और कोई तीसरी कंपनी की नहीं थी, मान के चलना पड़ेगा लगता है। तो ये सब जो है बोलसोनारो कहा कि मैं इसको इन्वेस्टिगेट कराता हूँ, कुछ नहीं किया और वो साबित हो गया, क्योंकि जो गए थे मिलने उसके भाई भी सेनेट या कांग्रेस में है, वो भी आए थे। तो दोनों ने कहा कि हमने बताया था, उन्होंने कहा था बोलसोनारो की पुलिस पे हम रिपोर्ट करेंगे, कुछ नहीं किया और लगातार दबाव बने रहे। तो एक पार्लियामेंट्री कमेटी बनी थी वहाँ, बनी है उन पे वहाँ पर, ये छानबीन कर रही, उन्होंने अपना ऐलान वहाँ पर दिया और इसके बाद वहाँ पर बवाल मचा। तो इस पर कोर्ट में भी गया है, सुप्रीम कोर्ट वहाँ निर्देश दिया है, उनकी जो अकाउंटेंट, जो प्रोसिक्यूटर जनरल, अटॉर्नी जनरल हमारे हिसाब से होगा, उनको निर्देश दिया है कि इस पे आप इन्वेस्टिगेट करें। और ये लगता प्राइमा फेसी केस इसमें ये है कि आपने गलत चीज़ों का आपने करने दिया, आपने उसको रोका नहीं, तो ये एक क्रिमिनल ऑफेंस है, तो उसके लिए एक साल तक की सज़ा हो सकती है। तो इन्वेस्टिगेट करें और इस पर कंप्लेंट फाइल करें, सुप्रीम कोर्ट के निर्देश है। तो ये सब जब बवाल मचा तो उन्होंने इस एग्रीमेंट को वहाँ पर रोक दिया, फिलहाल सस्पेंड किया, ख़त्म नहीं किया, सस्पेंड किया है।
हम्म, खत्म नहीं किया अभी। हम्म।
पर राजनीतिक माहौल देखते हुए उसको चलाना मुश्किल है। उसके साथ साथ बहुत बड़ा एक प्रदर्शन की बात चल रही थी बोलसोनारो के खिलाफ, सब मिल के कर रहे थे। वो शायद जुलाई की कुछ थर्ड वीक में प्लान था, उन्होंने तीन तारीख को किया। और ब्राज़ील में एक सबसे बड़ा प्रदर्शनों में ये है। और इस पर सिर्फ इतना ही नहीं कि ये कोवैक्सीन वाला इशू है, पर वैक्सीन और को कोविड नाइन्टीन के साथ जो बोलसोनारो की रवैया रहा है, जिसके वजह से लोग इनको दोषी मानते हैं कि सबसे ज़्यादा सेकंड लार्जेस्ट डेथ्स दूसरा नंबर पे है मौत के स्थान में ब्राज़ील, तीसरे स्थान में है जितने लोगों को कोविड बीमारी हुई है अभी तक, हम दूसरे स्थान में आ गए हैं, अमेरिका अभी भी नंबर वन है, ठीक है ना।
हाँ, ब्राज़ील है। हम्म। हम्म।
उनका ये भी कहना है कि बोलसोनारो के वजह से वैक्सीन ठीक से नहीं आया देश में, और वाकई बोलसोनारो वैक्सीन में डिले किया, और एस्ट्राजेनेका के वैक्सीन में भी एक डॉलर का किसी किसी ने मांग किया है कि उसको एक डॉलर पर वैक्सीन डोज को एक उसका टैक्स टैक्स के तौर पे टैक्स के तौर पे इस्तेमाल किया जाए, किसी और कंपनी को दिया जाए।
दिया जाना है। अच्छा, टैक्स के तौर पर।
तो ये सब चीज़ें जो है इसको देखते हुए लोगों की बहुत नाराज़गी है कि आपने ये सही नहीं हैंडल किया कोविड नाइन्टीन, पहले अपना नकारा, इसके बाद अपना गलत दवाइयाँ पेश करते रहे।
क्योंकि मैं ये इसलिए जानना चाह रही थी कि जिस समय ये सब समझौता हो रहा था कि इतना जाएगा, उस समय भारत में भी वैक्सीन की बड़ी कमी थी और ये सब बात आ रही थी कि कोवैक्सीन आप इतना भेज रहे हैं और जो प्रोसेस नहीं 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 जो बात थी कि आप भेज रहे हैं, हाँ, आप तैयार तो हो ही गए थे आप भेजने के लिए, तो ये वही वैक्सीन है जो यहाँ के लिए भी मुसीबत है और वहाँ के लिए भी मुसीबत बनी।
तो कोवैक्सीन अभी तक कोई भेजा नहीं, भेजेंगे भेजेंगे। आखिर देखिए,
लेकिन यहाँ कोई इस पे कोई आ, क्या भारत सरकार को कि इसमें तो एग्रीमेंट तो भारत आ, की एक कंपनी के साथ था और आ, उसमें कुछ जांच यहाँ पर आपको लगता है हो पाएगी, पता चल पाएगा?
देखिए यहाँ पर जांच की मेरा ख्याल से कोई रोल है नहीं, क्योंकि अगर करप्शन हुआ है तो ब्राज़ील में हुआ है, ठीक है ना। अगर पैसा एक कंपनी को ज़्यादा दिया गया है तो ब्राज़ील में हुई है। यहाँ पर इतना है कि इन्होंने फ़ोन किया था नरेंद्र मोदी को, बोलसोनारो ने, शायद इस बात के लिए कि वैक्सीन हम मंगवा रहे हैं आपके यहाँ से, अब रोकिए मत कि आपके देश की ज़रूरत है, ठीक है, पर हमारे लिए ये भी ज़रूरत है, तो आप इसको रोकिएगा मत। पर अभी तक हिंदुस्तान से वैक्सीन एक्सपोर्ट उस तरह से शुरू नहीं हुआ है, और जब तक ये वैक्सीन की कमी रहेगी देश में, एक्सपोर्ट करना आसान नहीं होगा कोवैक्सीन के लिए।
शुरू नहीं हुआ। हम्म। हम्म।
तो एक हिसाब से कोवैक्सीन भी छूट गया इससे कि Bharat Biotech.
जी।
और एक सोच सोचिए, बोलसोनारो के खिलाफ इतना जो आक्रोश है, इसका वजह एक भी है कि वैक्सीन ठीक से वैक्सीनेशन नहीं हुआ। चिली में 50 परसेंट से ज़्यादा हो गया और किसी जगह पे 40 परसेंट से ज़्यादा हो गया, वहाँ पर सिर्फ 15 परसेंट तक उन्होंने का या शायद 12 परसेंट तक उनका वैक्सीनेशन हुआ है, हमारे यहाँ साढ़े पाँच परसेंट।
हम्म। लेकिन यहाँ कोई आक्रोश नहीं है।
तो ये यहाँ पर आक्रोश नहीं है, मैं नहीं मानूंगा। इस थर्ड सेकेंड वेव में ज़रूर लोगों को काफ़ी इसमें गुस्सा है इस बात पे कि ये हैंडल सरकार ने ठीक से नहीं किया। और हर्षवर्धन को इसके लिए एक हिसाब से उसको बोली बलि का बकरा बना दिया गया एक हिसाब से। पर सवाल तो ये है कि जिस तरह से हमें सेकेंड वेव की तैयारी करनी थी नहीं हुआ, जिसके वो गुस्सा अभी भी लोगों पे है, अभी भी लोगों में है।
करनी चाहिए थी वैक्सीनेशन, और अभी भी जो वैक्सीनेशन की स्थिति है। जी जी
और ख़ास तौर से ऑक्सीजन जिस तरह नहीं मिला, चाहे जो भी आंकड़े पेश करते रहे, ये गुस्सा लोगों में अभी भी है।
जी,
वही चीज़ ब्राज़ील में भी है, पर ज़्यादा है इसीलिए क्योंकि सरकार ने इनकार किया कि ये कोई कोविड नाइन्टीन कोई चीज़ है, तो इसीलिए बोलसोनारो जो पहले नज़रअंदाज किया, इसके बाद गलत दवाइयाँ, और अब कह रहे हैं कि देखो गलत वैक्सीन भी ला रहा है।
ब्राज़ील में भी चीज़ है,
कोवैक्सीन को अभी भी डब्ल्यू एच ओ को परमिशन नहीं मिला, अभी तक उन्होंने अनवीसा जो उनका रेगुलेटरी एजेंसी है उनका परमिशन नहीं है, अभी तक नहीं हुआ।
उसमें भी हाँ।
थर्ड फेज की जो डेटा अभी हमारे यहाँ आई है वो डेटा इन्होंने सबमिट नहीं किया था अनवीसा को, उनकी जो रेगुलेटरी अथॉरिटी है। तो बहुत सारे सवाल इसकी है कि आगे बढ़ के इतने सारे वैक्सीन्स है जो डब्ल्यू एच ओ अप्रूव्ड है, आपने इस वैक्सीन को क्यों लिया, एक सवाल उनमें है। और देखिएगा चीन का जो वैक्सीन था बोलसोनारो ने उसका विरोध किया था, ठीक है ना। तो बहुत सारे और राजनीति वैक्सीन से जुड़ा हुआ था, जुड़ा हुआ है, तो वो गुस्सा भी लोगों में है। और मैं नहीं मानता यहाँ पर गुस्सा नहीं है, यहाँ पर भी है,
फिलहाल लगता है कि कोवैक्सीन वाला जो पूरा है वो वहाँ पर थोड़ा भारी पड़ेगा राजनीतिक रूप से बोलसोनारो पड़ चुका है जी,
भारी पड़ चुका है, इस पर कोई दो राय नहीं, भारी पड़ चुका है। पड़ताल चल रही है, कांग्रेशनल कमेटी उसकी हियरिंग चल रही है, इसमें इन्वेस्टिगेशन हो रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि इन्वेस्टिगेशन करिए इसमें और तीन तीन महीने के अंदर रिपोर्ट फाइल करिए। तो ये आसानी से बोलसोनारो इससे निकल नहीं पाएंगे।
निकल नहीं पाएंगे
केस में क्या होगा अलग बात है, क्योंकि एक साल डेढ़ साल में चुनाव हो जाएगा, चुनाव में बहुत भारी पड़ने वाला है। अभी भी वो लूला के काफ़ी पीछे हैं और मेरे ख्याल से इन सब चीज़ों में जो है और भी उनकी हालत ख़राब होने वाली है।
जी। आ, अब आते हैं भारत के पास अफ़ग़ानिस्तान। बहुत अलग ढंग से अफ़ग़ानिस्तान में स्थितियाँ, मतलब पहले से जो प्रिडिक्शन था कि अमेरिका सेना वापस हटेगी, दूसरे ढंग की चीज़ें आएंगी सामने, तकरीबन वैसे ही चीज़ें चल रही हैं। खबरें आ रही हैं कि तालिबान फिर पावरफुल हो रहा है, तालिबान ऐसे आ रहा है, भारत तक उसके आँच आने की खबरें हैं, उत्तर प्रदेश से अलग अलग खबरें हमारे सामने हैं। किस तरह से जो अफ़ग़ानिस्तान में अभी घटनाक्रम है उसे आप देखते हैं? अमेरिका की जो पूरी सेना है जो लंबे समय से बनी हुई है, जिसका बहुत विरोध पूरे भारत भारत सहित पूरी दुनिया ने किया था, ये जो घटनाक्रम अभी चल रहा है उसे आप कैसे देखते हैं, कैसे देखा जाना चाहिए?
देखिए देखिए अफ़ग़ानिस्तान बड़े बड़े जो कह सकते हैं एम्पायर्स की कब्रिस्तान रहा है, ठीक है ना। शायद अशोक वहाँ पर जाके उनका एम्पायर कुछ दिन तक चलाए थे, कांदाहार में उस पर अभी भी उनका शिला मिलता है, ठीक है ना, वहाँ से एक शिला था, टैबलेट है वहाँ की।
कांधार में।
पर जो एम्पायर्स रिसेंटली है उसमें मुख्य तो है ब्रिटिश की, उनकी हालत आप जानते ही हैं, अफगान वार जो है उससे वो काफ़ी छीछा लेदर हुए थे, पूंछ नीचे करके उनको वापस आना पड़ा था।
जी। हम्म।
तो अफ़ग़ानिस्तान आसान मुल्क नहीं है। अगर आप हवाई जहाज़ से अफ़ग़ानिस्तान से ऊपर से गुजरे, नीचे देखें तो पता चल जाए चल जाएगा क्यों, बड़ा मुल्क है, छोटा नहीं है। और उसके साथ साथ इतना उसकी ज़मीन जैसी है, इतना पहाड़ी ज़मीन है वहाँ की, वहाँ पर लड़ाई करना कोई मॉडर्न मिलिट्री के लिए भी आसान नहीं है। तो यह जो है ये चीज़, तो अमेरिका को वहाँ जाना तो आसान था, पर वहाँ से निकलना आसान नहीं पड़ा, ये तो साफ है। 9/11 के बाद दुनिया को दिखाना था कि हम इसके ख़िलाफ़ हमने कुछ किया, चाहे किसके खिलाफ किया, क्या किया अलग बात है।
हम्म।
अफ़ग़ानिस्तान पर हमला किया, इसके बाद इराक को जाके सद्दाम हुसैन पर हमला किया, जिससे कोई ताल्लुक नहीं था, इस नाइन नाइन इलेवन के साथ इनका कोई ताल्लुक नहीं था, वो वैसे ही करना चाहते थे तो इसीलिए किया था।
हमला किया पूरा नेस्त नाबूद कर दिया।
अफ़ग़ानिस्तान उनके लिए सिर्फ एक वजह था ये बना, ये इराक वॉर करने की। पर अफ़ग़ानिस्तान की जो हालत है उसमें यह है कि अमेरिका वहाँ पर देखिए, अमेरिका समर्थन कौन करेगा, आसपास के मुल्कों को देखिए, कहाँ है अमेरिका? पाकिस्तान सिर्फ एक मुल्क है जिनके साथ मिलकर अफ़ग़ानिस्तान में कुछ कर रहे थे। पाकिस्तान और अमेरिका का वहाँ पर काफ़ी नज़र अलग भी था। अफ़ग़ानिस्तान को कंट्रोल पाकिस्तान करना चाहता था, अमेरिका चाहता था कि तालिबान जो एक हिसाब से एक अलायंस था पाकिस्तान आईएसआई के साथ उनका, तो उनको अलग कर दिया जाए। तो धीरे धीरे तालिबान मजबूत होता गया और पाकिस्तान के लिए भी खतरा बनने का संभावना है, ऐसा नहीं कि वो नहीं समझते इस चीज़ को, पर अमेरिका अफ़ग़ानिस्तान का कंट्रोल करना उनके लिए 10 साल के बाद वो समझ लिए ये संभव नहीं है।
हम्म।
अगर यहाँ रहेंगे, पड़ रही है, खर्चा हो रही है, लोग मर रहे हैं, कोई असर नहीं पड़ रहा है, धीरे धीरे यहाँ पर पीछे ही हट रहे हैं।
बहुत बड़ी कीमत चुकानी पड़ रही है।
तो इसीलिए इससे निकलना चाहिए। दो प्रेसिडेंट कोशिश कर चुके हैं निकलने की, बाइडेन अब सोचा कि ट्रंप ने रास्ता तैयार कर दिया है, हम निकल जाए यहाँ से। पर सवाल है कि जिस तेज़ी से तालिबान बढ़ा है उससे साफ है कि तथाकथित सेंट्रल गवर्नमेंट अमेरिका के बिना चल नहीं सकता। अमेरिका अगर विड्रॉ कर जाए तो सिर्फ अफ़ग़ानिस्तान एयरपोर्ट का क्या होगा यही चर्चे में है, और कोई चीज़ उसमें चलेगा लग नहीं रहा है। आप कंधार देख ही सकते हैं कि जिस तरह से कंधार वहाँ की एम्बेसी से हम लोग उठ हटा लिए हैं।
हम्म।
तो हिंदुस्तान के जो आपने कहा कि अफ़ग़ानिस्तान के हमारे पास एक मुल्क है,
हम्म और अमेरिका भारत को देख भी रहा है कुछ करेगा।
नहीं ये बात नहीं है। पास कहाँ से हम हैं, बीच में पाकिस्तान है, उसका दूसरा मुल्क जो उसके लगवा मुल्क है ईरान है, इधर चीन है और उधर जो सेंट्रल एशियन मुल्कें जो है उनके साथ उनका बॉर्डर है, हमारे साथ कोई बॉर्डर नहीं है।
हम्म।
तो हम अफ़ग़ानिस्तान में क्या करेंगे, ये सवाल है। अफ़ग़ानिस्तान हिंदुस्तान के बारे में उनकी चिंता नहीं है क्योंकि वो लगवा देश नहीं है। उनका है पाकिस्तान, ईरान, चीन और अमेरिका क्या करेगा, और जहाँ पर दूसरे मुल्क है उज़्बेकिस्तान वगैरह, उनके साथ उनका क्या संबंध है। तालिबान चाहता कि मैं इस देश को चलाऊं मेरे तरफ, और वो जानते ही है सत्रहवीं सदी की चिंताएं भी वहाँ पर है काफ़ी, जिसको एक ज़माने में अमेरिका ने इनको कहा था क्रांतिकारी है, ये तो दुनिया के फ्रीडम फाइटर्स है।
हम्म। गुड गुड तालिबान और बैड तालिबान, पता नहीं क्या क्या सुनते हैं।
नहीं, वो तो बाद में आया, पहले तो गुड तालिबान ही था। जब रूस के खिलाफ लड़ाई कर रहे थे तालिबान, हाँ, ये पूरा इन्होंने बनाया तो इन्हीं को, जिहाद इंटरनेशनल के जो कहते हैं, जो बात करते हैं, ये इन्होंने बनाया तो इन्हीं ने था।
हाँ, पहले जब सारा फंडिंग कर रहे थे और हथियार दे रहे थे तब
तो ये तो बनाया था क्योंकि लेफ्ट को, कम्युनिस्ट देशों को, रूस के सोवियत यूनियन के खिलाफ, और जो नेशनलिस्ट मुल्क हैं जो चाहते थे कि वेस्ट एशिया की तेल अगर है तो मेरे देश में है, तो इसका मेरे इससे डेवलपमेंट होने चाहिए, उनके खिलाफ था ये।
इस्तेमाल कर।
तो ये सब जो राजनीतिक माहौल है बदल चुका है। और आज के तारीख पे अगर हमें इसमें कुछ करना है, हमें एक प्ले करना चाहते हैं अगर इस क्षेत्र में, तो अमेरिका के साथ मिलके इंडो पैसिफिक बोल के नहीं होगा।
हम्म।
मानचित्र देख लीजिएगा अभी भी कि अफ़ग़ानिस्तान सेंट्रल एशिया का गेटवे है, हमारे साउथ एशिया से ईरान का भी गेटवे है। These are the two gateways हमारे, ठीक है ना।
hmm hmm. हम्म
एक तरफ पाकिस्तान है, एक तरफ अफ़ग़ानिस्तान है। तो आप Central Asia, West Asia, Central Asia तो समुंदर से नहीं जा सकते, तो आप वेस्ट एशिया तो समुंदर से भी जा सकते हो, यहाँ कहाँ से जाएंगे?
हम्म।
तो आप सेंट्रल एशिया की पूरी जो खेल जिसे कह सकते हैं ना अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, उस गेम से इस वक्त आप बाहर हो। और अगर वहाँ आपको जाना है तो पाकिस्तान चीन के साथ आपका संबंध बदलने पड़ेंगे, और कैसे बदलेंगे वो मुझे नहीं मालूम, क्योंकि अब
लेकिन उसके आसार भी कम ही हैं।
क्योंकि आप तो इंडो पैसिफिक की ओर देख रहे हो, समुंदर। अब समुंदर तो इंसान वहाँ रहते नहीं है, द्वीप है ज़्यादा, ठीक है, पर उसको सिर्फ साउथ ईस्ट एशिया से आप इंडो इंडो पैसिफिक कह रहे हो, है तो आपकी इस साउथ ईस्ट एशिया की बात आप कर सकते हो, ईस्ट एशिया में तो आप जा ही नहीं सकते, ठीक है ना।
हम्म। हम्म।
तो ये सब देखते हुए हम अगर अमरीकी नज़र, अमरीकी चश्मे से दुनिया को देखेंगे तो हमें राजनीतिक, अंतर्राष्ट्रीय राजनीति समझ में नहीं आएगा।
और दिक्कत यह है कि हम अपने चश्मे से न देखने से हम इस वक्त जो चश्मा अपना रहे हैं अमरीकी चश्मा, और उसी लिए हम इंडो पैसिफिक की बात करते हैं, ठीक है ना।
अमेरिका का ही चश्मा है। हम्म।
अब अमेरिका एक समुंदर से घिरा हुआ है एक देश है एक हिसाब से, ठीक है ना, बहुत दूर है, यूरेशिया से बहुत दूर है, ठीक है ना, उसकी भाषा आप अपना रहे हो। तो ये भाषा से आप यूरेशिया जो four fifth of the population दुनिया की यहाँ रहती है, सबसे बड़ा लैंड मास है, अफ्रीका से जुड़ा हुआ है, अगर इन चीज़ों को आप नहीं समझोगे तो आप दुनिया की राजनीति से धीरे धीरे बाहर हो जाओगे। आखिर अफ़ग़ानिस्तान में मैं समझता हूँ लंबे अरसे के लिए जब तक सब मुल्क मिल के उसकी शांति की बात नहीं करेंगे तब तक वहाँ पर शांति नहीं आ सकती। सबको एक साथ चलना है।
और आने वाले दिन ऐसा लग रहा है कि जैसे जैसे ये सेना वापस जाएगी, तालिबान का जिस तरह से दबदबा और पूरा असर, मतलब वो तो क्लेम कर रहे हैं कि पूरा कब्जा ही है और कब, हाँ।
कब्जा कर लेंगे इस पे सिर्फ दिन, किस दिन करेंगे वो उनके ऊपर है, छः महीना में करे, एक साल में करे या तीन महीने में करे, ये सोच लीजिए कि तालिबान डिसाइड करेगी कब इसको करना है।
हम्म।
वो उस पोजीशन में पहुंच चुके हैं। अगर बहुत जल्दी कर लेंगे तो फिर जंग ना शुरू हो जाए अमेरिका के साथ, इसीलिए उनको हटने का वक्त दे रहे हैं, जिसको कहते हैं फेस सेविंग का एक मौका दे रहे हैं। पर इस पर कोई दो राय नहीं कि अफ़ग़ानिस्तान में अमेरिका, अफ़ग़ानिस्तान को अमेरिका तालिबान को समर्पण करने का राय उनकी उनका भी बन चुकी है। कैसे होगा यही सिर्फ सवाल बचा है। हम भी तालिबान से बात की, अभी तो साफ हो गया कि हम हम भी ऐसा नहीं कि तालिबान से बात नहीं किया, तो हमने भी बात किया।
जी।
पर तालिबान के एक ख़ास आपको चीज़ समझनी पड़ेगी कि उन्होंने चीन के साथ बारे में क्या कहा। उन्होंने कहा उइगर को हम समर्थन नहीं करेंगे, तो ये वो कह चुके हैं। मतलब अमेरिका के उइगर गेम में हम फंसने वाले नहीं है।
हम्म।
तो शिनजियांग और ये जो उइगर को लेके जो कोशिश है अमेरिका की, वहाँ पर एक किस्सा तैयार करे कि इस्लाम ख़तरे में है, तो हाँ, तो वो तो इस्लाम ख़तरे में है और ये तो इस्लामोफोबिया के तो धारक बने हुए हैं इस वक्त, पर कह रहे कि इस्लाम खतरे में है, उइगर के देखो साथ क्या हो रहा है।
हम्म। इस्लाम खतरे में है और इस्लाम, हाँ। हम्म।
कोई भी इस्लामी मुल्क इसका समर्थन तो कर नहीं रहा है, तालिबान इंक्लूडेड। तो ये देखना पड़ेगा कि हमें सेंट्रल एशिया में क्या होता है देखना पड़ेगा, क्योंकि अफ़ग़ानिस्तान में तालिबान हो सकता है इस वक्त अंतर उनकी अंदरूनी पॉलिसी जो भी हो, बाहर की पॉलिसीज में शायद ज़्यादा रियलिस्ट एक नज़रिया रखेगा, हो सकता है, देखना पड़ेगा। किसी को विश्वास नहीं है क्या करेगा क्या।
कि तालिबान करेगा क्या, लेकिन फिलहाल कम से कम ये तय है कि जो अध्याय अमेरिका ने शुरू किया था अफ़ग़ानिस्तान की धरती में, एक प्रयोग, बर्बर प्रयोग जो किया था उसने, उसमें उसको हार माननी पड़ी और वह अब वापसी के रास्ते पर है।
हाँ, जो रामबो की चार फिल्म बनी थी उसमें अफ़गानिस्तान के भी किस्से हैं, ठीक है ना। रैम्बो का चैप्टर खत्म हो गया अमेरिका का अफ़गानिस्तान।
अफ़गानिस्तान में। जी, बहुत शुक्रिया। और इसी तरह से हम देश दुनिया की पड़ताल करते रहेंगे, खबरें और खबरों से जुड़ा विश्लेषण आपके साथ साझा करते रहेंगे। शुक्रिया।